दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज मैं आपको bathui की साग बनाना बताऊंगी। दोस्तों, गांव में इसको किस तरह से बनाया जाता है और दोस्तों ये ठंडियों के मौसम में बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। इसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है बथुई। दोस्तों, मैंने इसकी जो जड़ होती है वो बाहर कर दिया है और जो तगड़ी डंठल होती है वो भी मैंने निकाल दिया है। तो ये देखिए, मैंने इसको ताज़ी बथुई लिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इसको हम काटेंगे, तो चलते इसको काट लेते हैं। दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे दिए हुए लाल रंग के बटन को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है, आप उसको बजाना ना भूलिएगा। तो इसको हम पूरा महीन महीन काटेंगे, ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं काटेंगे। दोस्तों, वैसे तो बथुई ठंडी के मौसम में ही मिलता है और इसका साग भी ठंडी के मौसम में बहुत अच्छा लगता है खाने में। आप इसका दाल भी बना सकते हैं। अगर आपको इसकी दाल की भी रेसिपी देखनी है तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, मैं इसकी भी रेसिपी आपको बनाना बताऊंगी कि आप इसका दाल कैसे बना सकते हैं। बहुत अच्छा लगता है खाने में दोस्तों। तो ये देखिए, इसको पूरा महीन महीन यहाँ पे मैंने काटा है और मैंने दोस्तों इसमें और कुछ भी नहीं डाला, जैसे कि आलू वगैरह कुछ भी नहीं डाला। इसका साग ऐसे ही बनाए बहुत अच्छा लगता है, पर अगर आपको लगता है आलू डालने का ज़रूरत है तो आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको काट लिया है दोस्तों। अब इसको हम धो लेंगे, दो चार पानी से अच्छे धो के साफ करेंगे, जैसे कि इसमें जो धूल मिट्टी होगा वो सब बाहर हो जाएगा। इसको हम दो चार पानी से अच्छे से धो लेंगे। दोस्तों, अगर आपको मार्केट में जा रहे हैं bathui ka saag दिखता है तो आप ज़रूर लें, क्योंकि इसका साग ठंडियों में बहुत अच्छा लगता है खाने में। दोस्तों, वैसे तो मैंने ये मार्केट से नहीं लाया, मैंने खेत से तोड़ के लाया है। अगर आपके भी अगल बगल खेत है तो खेत में ज़रूर उगता है, आप तोड़ लीजिए, उसको बनाइए, बहुत अच्छा लगता है। इसका पानी अच्छे से निचोड़ देंगे हम, पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो हम सारे साग को अच्छे से छान लेंगे पानी से, इसका पानी अच्छे से निचोड़ देंगे। तो मैंने ऐसे करके सारे साग को मैंने धो लिया है। कढ़ाई में डालेंगे इसको हम, इसको हम एक बार उबाल लेंगे, क्योंकि दोस्तों ये थोड़ा सा कड़वापन आएगा अगर हम इसे डायरेक्ट बनाएंगे तो इसको थोड़ा सा हम ऐसे उबाल लेंगे, पानी नहीं डालेंगे इसमें, पानी खुद ही छूटेगा। तो दो मिनट ढका था, खोलेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये उबलने लगा, इसमें पानी कितना सारा छोड़ा, ये देखिए। अब इसे हम छान लेंगे, जो पानी है एक्स्ट्रा इसका हम बाहर कर देंगे, साग को हम निकाल लेंगे किसी अलग बर्तन में। उसके बाद कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। तेल थोड़ा ज़्यादा डालेंगे दोस्तों, क्योंकि साग जब भी बनाए तेल थोड़ा ज़्यादा ही डालें। यहाँ पे मैंने लिया है लहसुन और हरी मिर्च। लहसुन थोड़ा ज़्यादा लेंगे, तो हम लहसुन को पहले डालेंगे, इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। लहसुन जैसे थोड़ा फ्राई होगा इसमें हरी मिर्च डाल देंगे, इसको भी फ्राई कर लेंगे। दोस्तों, जब भी हम किसी भी चीज़ का साग बनाएं तो हमें लहसुन का तड़का थोड़ा ज़्यादा डालना चाहिए, तब जाके साग बहुत अच्छा लगता है। तड़का अच्छे से हो गया, इसमें हम डाल देंगे साग को जो हम की बफा के रखे हैं उबाल के। अब इसको अच्छे से मिलाएंगे तड़के में। गैस के आंच पूरा मीडियम लो करके इसको अच्छे से पकाएंगे। ये हल्का सा पक गया, इसको और थोड़ा सा हम पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाना है। अब इसको ढक देंगे दो मिनट के लिए। तो दो मिनट हो गया है, खोलेंगे। उसके बाद दोस्तों इसमें डाल देंगे आधा चम्मच नमक या स्वाद अनुसार।
अब इसको भी अच्छे से हम मिलाएँगे। ये देखिए, अच्छे से इस तरह से मिला देंगे। मिलाने के बाद दोस्तों इसको हम दो मिनट के लिए और ढक देंगे, जैसे कि अच्छे से और पक जाए। तो दो मिनट हो गए दोस्तों, हम फिर से खोलेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, साग हमारा बन गया, ये अच्छे से पक भी गया है। ये देखिए, अब हम गैस की आंच बंद कर देंगे, इसको हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो दोस्तों ये रहा हमारा bathui ka saag पूरी तरह से बन के तैयार है। तो दोस्तों आप भी इस रेसिपी को ठंडियों के मौसम में बनाइए, खाइए और दोस्तों मुझे कमेंट में बताइए कि आप सभी को bathui के साग की रेसिपी कैसी लगी।